ओम सिरीगनेश रायनमा दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 जुलाई सौंबार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ती के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्थिति में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ती के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल है दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अदभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिबा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी सम्बंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जिहा दोस्तो आज भागय आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित परिणाम आज हासिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाये रखने के प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दि की प्राप्ति हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्या होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तो साथिसाथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है दोस्तो आएके साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती है इसलिए किसी भी प्रकार की आप लाप केंदरित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदाएक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना आति आवशक है आज कोई पेमेंट भी आ पूड़ी कमजूर हो सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुश रहेंगे दोस्तों साथे साथ परिवा वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्त रखना आवश्चक हैं साथिसाथ पति-पत्नी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुस नुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पेसावाले ध्यान रखें कि उच्छ अधिकारियों के साथ संबंद ख होंगी नोकरी पेसा वैक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथी साथ किसी अंजान वैक्ति से अचाना की घनिष्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेसा वैक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्च रखता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खान पान और आर रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदी से निर्वत्र होने के बाद मंदिर जाएं और भगवान शिव को आप दूद और मिश्री अवश्य चड़ाएं और साथ इसाथ भगवान शिव के मंत्र ओम नमस शिवाएं मंत्र का मनी मन 108 बार जाप अवश्य करें और अपनी मनो काम नए मांगें जै दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शिव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानि का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै बहुलेना तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद